नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रविंद्र सिंह और आप देख रहे हैं गेट चैनल। दोस्तों, आज की video में हम लोग बात करने वाले हैं Ahuja T Z A seven thousand D P amplifier के बारे में। इस इस video में मैं आपको ये बताऊंगा कि इस एम्पलीफायर का आप connection स्पीकर के साथ किस तरीके से कर सकते हैं। दो या चार स्पीकर्स जो रहते हैं उनका connection इसमें किस तरीके से होगा। साथ ही साथ इस एम्पलीफायर के जो pre out, line in, line out जो है उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे आगे। चलिए दोस्तों video शुरू करते हैं। video शुरू करने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन जरूर दबा दीजिए ताकि हमारे चैनल की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। चलिए दोस्तों video शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इसके speaker connection के बारे में। तो इस एम्पलीफायर में जैसे मैंने पहले video में बताया था कि इसमें आपको वोल्ट लाइन और ओम लाइन की इंडिविजुअल स्ट्रिप मिल जाती है पर जोन, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं ये जोन वन के लिए है और ये जोन टू के लिए है। तो ऊपर वाला जो है ये आपका वोल्ट लाइन स्ट्रिप है और जो नीचे वाला है आपका ये आपका ओमिक लाइन स्ट्रिप है, ठीक है। वोल्ट लाइन स्ट्रिप में आप यहाँ पे ड्राइवर यूनिट वगैरह कनेक्ट कर सकते हैं और ओमिक लाइन में आप यहाँ पे स्पीकर्स कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। दोस्तों अब देखते हैं इसके कनेक्शंस किस तरीके से होंगे। तो दोस्तों अब इस एम्पलीफायर में आप देख सकते हैं हमने इसमें चार स्पीकर्स कनेक्ट किए हैं। चार स्पीकर्स में जो अलग इंडिविजुअल जोन में दो स्पीकर कनेक्टेड है, मतलब एक जोन में आप दो स्पीकर कनेक्ट कर सकते हैं या फिर चार स्पीकर कनेक्ट कर सकते हैं, डिपेंड करता है आपका वाटेज कितना है, ठीक है। उसको उसका इम्पीडेंस मैचिंग करके किस तरीके से करना वो आपको बताता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं जोन वन में यहाँ पे जोन ए जिसको बोलते हैं, यहाँ पे कॉम और फोर ओम्स में कनेक्टेड है दो वायर, और दो वायर ले जाके जो एट ओम्स के दो स्पीकर है S A X three hundred D X जो स्पीकर है उसको पैरेलली कनेक्ट किया है। देखिए प्लस प्लस को डायरेक्टली साथ में कनेक्ट कर दिया है और माइनस माइनस को साथ में कनेक्ट कर दिया है और फोर ओम्स को पॉजिटिव में कनेक्ट कर दिया और कॉम को डायरेक्टली नेगेटिव में कनेक्ट कर दिया। इस तरीके से एक जोन का connection कंप्लीट हो जाएगा। अब जो eight ohms eight ohms parallelly connect है तो पैरेलल करने से पैरेलल connection कभी भी करेंगे तो उसका आधा हो जाएगा। जैसे एट ओम्स एट ओम्स अभी हमने पैरेलल कनेक्ट किया है तो इसका टोटल इम्पिडेंस फोर ओम्स हो जाएगा, तो इसलिए यहाँ पे कॉम और फोर ओम्स में कनेक्टेड है, ठीक है। थोड़ा कन्फ्यूजन ना हो इसलिए मैंने बताया ये चीज़। उसी तरीके से यहाँ पे भी जो जोन टू है, मतलब जिसको जोन बी बोलते हैं, वहाँ पे भी इसी तरीके से कनेक्टेड है। ये चीज़ याद रखिए, जो एक क्रॉस, ये जो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक ओवरलैप किया गया है वायर को, एक छोटा सा गोला बना है, ये क्रॉस बताया गया कि ये कनेक्टेड नहीं है आपस में, दोनों वायर कनेक्टेड नहीं है, ठीक है। उसी तरीके से यहाँ पे भी eight ohms eight ohms four ohms होता है, उसी तरीके से यहाँ पे जो जोन बी है connection इसका इस तरीके से हुआ है, ठीक है। अब एक, एक और चीज़ देख लेते हैं जहाँ पे हम चार स्पीकर्स कनेक्ट करेंगे इसके साथ। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे चार स्पीकर कनेक्टेड है। ये इम्पिडेंस मैचिंग के लिए बता रहा हूँ मैं किस तरीके से कनेक्ट करना है। तो यहाँ एक स्पीकर में जो एक बॉक्स है हमारा उसके अंदर दो स्पीकर्स होते हैं, ऑब्वियसली एट ओम्स या फोर ओम्स के होंगे, ठीक है। फोर ओम्स के हो नहीं सकते क्योंकि इसका टोटल इम्पिडेंस यहाँ पे दिखा रहा है सिक्सटीन ओम्स, मतलब एक बॉक्स जो है वो सिक्सटीन ओम्स का दिखा रहा है। तो ऑब्वियसली यहाँ पे आठ ओम्स के दो स्पीकर्स पैरेलली सॉरी सीरीज में कनेक्टेड होंगे, तब जाके सोलह ओम्स बना होगा, ठीक है। उसी तरीके से यहाँ चार स्पीकर बॉक्स जो है वो कनेक्टेड है पैरेलली, ठीक है। मतलब अंदर में जो कनेक्ट connection है वो सीरीज़ है, तब जाके ये सोलह ओम्स बन रहा है। उसके बाद ये जो सोलह ओम्स के जो चार बॉक्स है उसको पैरेलली कनेक्ट किया है, उसका फॉर्मूला नीचे दिया है सोलह डिवाइड बाई फोर, तो ये फोर ओम्स हो जाता है, ठीक है। सिंपल तरीका है, जैसे दो पैरेलल को अगर आप जो, जोड़ेंगे आपस में सिक्सटीन ओम्स प्लस सिक्सटीन ओम्स, तो ये कितना हो जाएगा, पैरेलली कनेक्टेड तो ऑब्वियसली एट ओम्स हो जाएगा, मैंने बताया था आधा हो जाता है। उसी तरीके से जो नेक्स्ट दो बॉक्स हैं उसका क्या है, सोलह ओम्स सोलह ओम्स, ये इसको पैरेलली कनेक्ट किए हैं तो कितना हो जाएगा, आधा हो जाएगा, एट ओम्स हो जाएगा। तो एट ओम्स एट ओम्स को पैरेलली कनेक्ट करेंगे तो क्या हो जाएगा, फोर ओम्स हो जाएगा, मतलब जैसे मैंने बताया आधा हो जाएगा, तो ये फोर ओम्स में connection हो जाता है। तो कॉम और फोर ओम्स में इस तरीके से कनेक्ट, इसका जो टोटल इम्पिडेंस बनता है इस तरीके से बन सकता है, ठीक है। एक चीज़ याद रखिए, कभी भी आप अगर आपके पास अगर मल्टीमीटर है तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। मल्टीमीटर में आप उसको कंटिन्यूटी रेंज में रखिए, कंटिन्यूटी रेंज में रखने के बाद जो भी आपका स्पीकर कनेक्टेड है एम्पलीफायर में कनेक्ट करने से पहले आप मल्टीमीटर में चेक कीजिए, वो आपका वैल्यू बता देगा कि आपका जो टोटल इम्पिडेंस है कितना आ रहा है। अभी भी आपका जो स्पीकर का इम्पिडेंस है टू ओम से कम नहीं होना चाहिए, वरना आपका जो एम्पलीफायर है उस, उसका चांसेस रहेगा कि वो ख़राब हो जाएगा, जल जाएगा, ठीक है। क्योंकि जो ये जो इम्पिडेंस होता है ये बताता है कि आपका जो स्पीकर है कितना रेजिस्टेंस रेजिस्ट कर सकता है, जो करंट आता है कितना करंट रेजिस्ट कर पाएगा वो चीज़ आपको बताएगा, ठीक है। मतलब जैसे कि अगर ये सोलह ओम्स का है तो ये ज़्यादा करंट रेजिस्ट कर सकता है, आपका इसका आउटपुट कम आएगा। देख लेना कभी भी किसी मैनुअल को उठा के देख लेना, जितना इम्पिडेंस कम होते जाता है उतना पावर आउटपुट बढ़ते जाता है, उतना प्रेशर आपके एम्पलीफायर में आएगा, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखिए। तो फोर ओम्स में इस तरीके से कनेक्ट करते हैं। अब आपको line in line out किस तरीके से रहता है वो वो चीज़ के बारे में जान लेते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं लाइन इन और लाइन आउट को किस तरीके से कनेक्ट करना है। तो उससे पहले आप ये जैसे यहाँ पे देख सकते हैं नीचे में ये आपका T Z A two thousand D P seven thousand D P का जो एम्पलीफायर है उसका यहाँ पे सिस्टम दिया है। यहाँ ऊपर में आप इसका जूम व्यू देख सकते हैं, जूम व्यू किस तरीके से ये लाइन आउट है, प्री आउट है, लाइन इन है, इनपुट है, और यहाँ पे जो को स्टूडियो म्यूज़िक है जहाँ आप सी डी प्लेयर कनेक्ट करेंगे वो आता है, ठीक है। उस तरीके से यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने सी डी प्लेयर कनेक्ट कर दिया है। उसके बाद पेन ड्राइव जो है इसके फ्रंट पैनल में कनेक्ट हो, हो चुका है, जो जो यूएसबी ड्राइवर सेट रहता है फ्रंट पैनल में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो लाइन आउट है यहाँ से आपने दूसरे एम्पलीफायर में लाइन इन दिया होगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं लाइन इन है, पर दूसरे एम्पलीफायर में हम लोग अभी देखते हैं कैसा आ रहा है। तो दोस्तों आप ऊपर देख सकते हैं ये जो वायर गया है, मतलब जो हमारा केबल रहता है, जो मान लीजिए जैक टू जैक है, तो जैक टू जैक जो वायर है यहाँ पे लाइन आउट में कनेक्टेड है T Z A seven thousand D P के एम्पलीफायर से, और वो सीधा जा रहा है एक बूस्टर एम्पलीफायर में जो सेवन थाउजेंड मतलब सात सौ वाट का जो बूस्टर है Ahuja का उसमें, ठीक है। तो जो ये लाइन आउट है ये दूसरे एम्पलीफायर के लाइन इन में जाएगा, क्योंकि हम लोग जो T Z A seven thousand D P जो है, ये जो एम्पलीफायर है, इसमें हम लोग म्यूज़िक बजा रहे हैं, इसमें हमने इनपुट दे दिया है, तो ये सिग्नल को हम लोग को एम्पलीफाई करके बाहर भेजना है दूसरे एम्पलीफायर में, तो वो आप लाइन आउट के थ्रू दूसरे एम्पलीफायर के लाइन इन से इसको इन कर सकते हैं दूसरे एम्पलीफायर में। और यहाँ पे जो नॉर्मल connection है इस एम्पलीफायर का वो किया गया है, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और बेल आइकन जरूर दबा देना। आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हैं, लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। थैंक यू दोस्तों।